तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे Libreoffice writer की शॉर्ट कमांड्स के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं ए से, जो कंट्रोल ए शॉर्ट कमांड है, Ctrl + A. इससे क्या होता है, अपने डॉक्यूमेंट में जो भी हम काम कर रहे होते हैं उसे टेक्स्ट को पूरा सिलेक्ट करने के लिए होती है कंट्रोल ए शॉर्ट कमांड। तो ये होती है सिलेक्ट ऑल के लिए। तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स में टेक्स्ट लिखा होता है हमने या जो भी काम कर रहे होते हैं उसको हमें एक साथ सिलेक्ट करना है। जैसे पूरा पेज है, अब इसमें जो कुछ भी लिखा हुआ है उसे एक साथ पूरे को सिलेक्ट करना है कलर करने के लिए या फॉर्मेटिंग करने के लिए, तो उसके लिए होती है सिलेक्ट ऑल। ये कंट्रोल ए शॉर्ट कमांड, इससे होता है सिलेक्ट ऑल। और उसके बाद में देखते हैं हम कंट्रोल बी, इससे होता है बोल्ड। बोल्ड का क्या मतलब है, जैसे कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है, जैसे मान चलो ये बोल्ड लिखा हुआ है, इसे थोड़ा सा और ये मोटे अक्षरों में लिख देता है, यानी अलग से दिखाई देने लगेगा तुम्हें, कुछ इस तरीके से लिखा जाता है बोल्ड में। ये हल्का थोड़ा सा पतले पतले अक्षर हैं, यहाँ पे थोड़े से गहरे अक्षर हो जाते हैं जिससे थोड़े हाईलाइट हो जाता है, दिखाई देने लगता है। ये होता है बोल्ड। तो इसकी शॉर्ट कमांड होती है कंट्रोल बी। इसे सिलेक्ट करके जैसे हमने कोई टेक्स्ट पे करना है तो उसे सिलेक्ट करो टेक्स्ट को, कंट्रोल बी करोगे तो ये बोल्ड हो जाएगा। बी के बाद में यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्ट कमांड है कंट्रोल सी। कंट्रोल सी से क्या होता है, जैसे ये बोल्ड लिखा हुआ है, अब यही बोल्ड हमें दूसरी जगह पे जाकर के लिखना है, तो पहले इसे हम सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद में करेंगे कंट्रोल सी, तो इससे क्या होगा, कॉपी हो जाएगा। तो एक कॉपी क्लिपबोर्ड में जाकर के सेव हो जाती है। वो क्लिपबोर्ड क्या होता है, जो लिब्रे ऑफिस है हमारे कंप्यूटर के अंदर एक क्लिपबोर्ड होता है जिसमें जब हम कट या फिर कॉपी करते हैं तो वो डाटा सेव हो जाता है कुछ समय के लिए, लेकिन वो जब तक रहता है सेव, जब तक हमारा कंप्यूटर चालू रहता है। कंप्यूटर अगर शटडाउन हो जाएगा, बंद कर देंगे, तो वो डाटा कट जाता है, लॉस हो जाता है। तो वो हमारा डाटा रहता है रैम के अंदर, इसलिए वो कट जाता है। तो ये जैसे हमने बोल्ड सिलेक्ट किया और कंट्रोल सी किया तो ये कॉपी होकर के क्लिपबोर्ड में पहुंच गया। अब इसे हम दूसरी जगह पर लिखना चाहें तो बोल्ड को हमें यहाँ पे लिखना है दूसरी जगह पे, तो इस जगह पे हम दोबारा से इसे बोल्ड लिख सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे कॉपी कर रखा है, उस कॉपी को हम दूसरी जगह पे लिख सकते हैं। तो ये कॉपी करने के लिए प्रयोग होता है कंट्रोल सी। और उसके बाद में देखते हैं हम कंट्रोल डी।
कंट्रोल डी जो है, इसमें अगर तुम Libreoffice writer की बात करो तो यहाँ पे डबल अंडरलाइन होती है, और यही चीज जो कंट्रोल डी शॉर्ट कमांड है, अगर हम बात करें जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर क्या होता है, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स खुल करके आता है। तो वहां पे क्या होता है, हम फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं Libreoffice writer की, तो Libreoffice writer के अंदर जो कंट्रोल डी शॉर्ट कमांड है, इससे क्या होता है कि कोई टेक्स्ट हमने लिखा हुआ है उसके नीचे डबल अंडरलाइन हो जाती है। जैसे ये कॉपी लिखा हुआ है तो कॉपी के नीचे डबल अंडरलाइन हो जाएगी। कोई भी हम टेक्स्ट लिखते हैं इसके नीचे, जैसे हमने कोई एक शब्द लिखा, उसी के नीचे भी यहाँ पे डबल अंडरलाइन हो जाएगी। एक अक्षर लिखा उसके अंदर भी नीचे अंडरलाइन हो जाएगी, या फिर कोई पूरी लाइन सिलेक्ट करके करोगे तब भी नीचे की तरफ डबल अंडरलाइन होगी। ये सिंगल अंडरलाइन होती है और यहाँ पे डबल अंडरलाइन होती है कंट्रोल डी के साथ में। इसके बाद में हम बात करते हैं next short command control E. Control E जो है वो सेंटर लाइन के लिए होती है। सेंटर अलाइन करने के लिए, यानी जैसे कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है यहाँ पूरे पेज पे टेक्स्ट लिखा हुआ है, उसे सेंटर में अलाइन करने के लिए, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है Libreoffice writer, तो ये सेंटर में लिखा हुआ है। इधर साइड में लिखेंगे तो वो राइट साइड में होगा, वो कंट्रोल are से होता है। लेफ्ट साइड में करना है तो कंट्रोल एल से होता है। तो सेंटर में अलाइन करने के लिए ये कंट्रोल ई का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद में हम देखते हैं कंट्रोल F. कंट्रोल F का प्रयोग करते हैं हम फाइंड करने के लिए। जैसे कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है उसे फाइंड करना है, फाइंड करने के लिए जैसे कोई नाम लिखा हुआ है, जैसे कॉपी लिखा हुआ है इस पूरे पेज में या डॉक्यूमेंट में, तो हमें कॉपी को हमें ढूंढना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कंट्रोल F दबाएंगे और वहां पे सर्च करेंगे कॉपी। तो जैसे ही हम फाइंड पे क्लिक करेंगे, वहां पे फाइंड करेंगे उसे, तो कॉपी यहाँ पे फाइंड होकर के आ जाएगा, हाईलाइट हो जाएगा। तो ये होती है फाइंड करने के लिए कंट्रोल F. उसके बाद में कंट्रोल जी। कंट्रोल जी होती है हमारी गो टू के लिए, यानी किसी वर्ड पे जाना है, किसी शब्द पे या फिर किसी लेटर पे हमें जाना है, तो उसके लिए हम प्रयोग करेंगे कंट्रोल जी का। इससे हम किसी एक शब्द पे भी जा सकते हैं और किसी पेज पे भी जा सकते हैं। जैसे मैं नेक्स्ट इसी पेज पे जाना है, एक डॉक्यूमेंट के अंदर दस पेज है, हमें पांचवें पेज पे जाना है, तो फाइंड करेंगे, वहाँ पे कैटेगरी वाइज वहाँ पे ऑप्शन आता है पेज के लिए, पेज फाइंड करना है या फिर कुछ और चीज फाइंड करनी है, तो वो चीज गो टू गो टू पे जाए, गो टू पे जो ऑप्शन बता रहा हूँ आपको, वहाँ पे पेज के लिए ऑप्शन भी आता है और भी चीजें आती हैं। तो वहाँ पेज पे क्लिक करेंगे, वहाँ पे नंबर डालेंगे, जैसे हमें पांच नंबर पेज पे डालना है जाना है, तो वहाँ पे पांच नंबर पेज डालेंगे। पांच पे डालने के बाद में और पांचवें नंबर पेज पे हम अपने आप पहुंच जाएंगे जैसे हम एंटर करेंगे। तो गो टू से क्या होता है कि हम कहीं भी जा सकते हैं उस पेज में, डॉक्यूमेंट के अंदर कहीं भी जंप कर सकते हैं एक साथ। तो गो टू होता है हमारा Control G go to.